हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स जी कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you all is well. तो आपकी वर्कशीट है बेटा शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है थर्टी नाइन। ये आपकी एट्थ क्लास की हिंदी व्याकरण की बेटा दसवीं वर्कशीट है। विद्यार्थी को अपना नाम, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। वर्कशीट रहेगी हमारी 25 फरवरी 2021 की आपकी वर्कशीट है। तो चलिए बेटा पढ़ते हैं। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे रेड बटन दिया हुआ है, आप उसको क्लिक जरूर करें। तो प्यारे बच्चों, आपको पता ही है कि जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। तो क्या कहते हैं बेटा? जिस का शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। जैसे सोना, खाना, चलना, हंसना, बोलना, पढ़ना आदि। कर्म के साथ क्रिया को सकर्मक और कर्म के बिना क्रिया को अकर्मक कहते हैं। यानी कि देखिए आगे पढ़ते हैं, क्रिया। क्रिया जिस शब्द से अथवा शब्द समूह के द्वारा किसी कार्य के होने अथवा किए जाने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। जैसे सीता नाच रही है तो नाचना क्या है? क्रिया। बच्चा दूध पी रहा है तो हम ये कहते बच्चा दूध है तो या है या रहा है, तो यहाँ पर क्या कर रहा है? पी रहा है, तो पीना क्या है? क्रिया है। सुरेश कॉलेज जा रहा है तो जाना क्या है? क्रिया है। तो इसमें नाच रही, पी रहा, जा रहा शब्दों से कार्य व्यापार का बोध हो रहा है। इन सभी शब्दों से किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध हो रहा है, तो ये क्रियाएं हैं। व्याकरण में क्रिया एक विकारी शब्द है। ठीक है, क्या है व्याकरण में क्रिया? एक विकारी शब्द है। तो प्रयोग के आधार पर क्रिया के भेद, तो किसके आधार पर है बेटा? देखिए ध्यान से देखना, आपको प्रयोग के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं। एक होता है सकर्मक और दूसरा होता है हमारा अकर्मक। तो देखिए सकर्मक के दो भेद होते हैं, एक तो होता है अकर्मक और दूसरा होता है द्विकर्मक। तो आओ अब हम क्रिया का अभ्यास करते हैं। ठीक है, एक पर देखिए वाक्यों को उपयुक्त क्रिया लगाकर पूरा कीजिए। यहाँ पर ये हाफ है बेटा, वाक्य पूरे नहीं हुए हैं, हमें जो है इन पे इनको क्या करना है, हमें इनको कंप्लीट करना है। तो देखिए सबसे पहले क है, मैंने सरिता को गाना। आप यहाँ पर जो है दो लिख सकते हैं, आप यहाँ पर सुनाया भी लिख सकते हैं, आप सिखाया भी लिख सकते हैं। मैंने सरिता को गाना सिखाया या सुनाया, तो हम यहाँ पर मैं लिखूंगी यहाँ पर सुनाया, मैंने सरिता को गाना सुनाया। ठीक है, सुशीला विद्यालय में गई, तो यहाँ पर गई भी लिख सकते हैं आप। यहाँ पर जो है सुशीला विद्यालय में पढ़ती है या सुशीला विद्यालय में आई, यहाँ पर हम लिखेंगे सुशीला विद्यालय में पढ़ती है।
या हम लिखेंगे बेटा यहाँ पर सुशीला विद्यालय में जो है गई या पढ़ती है या आई, आप कुछ भी लिख सकते हैं। सुशीला विद्यालय में गई भी लिख सकते हैं आप यहाँ पर, गई, सुशीला विद्यालय में गई। आगे है बेटा रवि खाना खाकर, यहाँ पर लिखेंगे हम घर गया या जाता है, या हम लिखेंगे आएगा। हम यहाँ लिखेंगे रवि खाना खाकर आएगा, यहाँ पर हम लिखेंगे रवि खाना खाकर आएगा, ठीक है। समय पर काम हो रहा है या समय पर काम करना चाहिए, तो हम यहाँ पर लिखेंगे समय पर काम करना चाहिए, ठीक है। बिजली चमक रही है, क्या लिखेंगे? बिजली चमक रही है। तो ये हमने वाक्यों को कंप्लीट कर दिया है। आगे देखिए बेटा, आगे क्या दिया गया है, कर्म को क्रिया में मिलाइए। ये कर्म दिए गए हैं, हमें ये क्रिया दी गई है, कर्म को क्या करना है, क्रिया में मिलाना है। तो देखिए सबसे पहले क्या है, फूल। फूल क्या होता है बेटा? फूल होता है, फूल होता है, तो फूल क्या होता है बेटा? फूल होता है तोड़ना। तो हम यहाँ पर जो है तोड़ना, इससे हम मिला देंगे इसको, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बेटा देखिए, एक मिनट, हम यहाँ पर करेंगे फूल। हम फूल को क्या होता है बेटा? तोड़ना। क्या होता है? तोड़ना, ठीक है। हम यहाँ पर भी सर्कल लगा देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर पत्र, पत्र क्या करेंगे हम? पत्र होता है लिखना। क्या होता है बेटा? पत्र लिखना। हम यहाँ पर लिखना, पत्र क्या होता है? लिखना, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर गेहूं क्या होता है? गेहूं होता है काटना, तो हम यहाँ पर सर्कल लगा देंगे इसको या मिला देंगे। कपड़े क्या होता है बेटा? कपड़े होता है धोना। क्या होता है? कपड़े धोना। हम यहाँ पर इसको ऐसे लगा देंगे। इसके बाद देखिए रोटी क्या होता है? रोटी होता है बनाना, और जो है दाल होता है पकाना। दाल बनाना, रोटी पकाना, तो हम इसको जो है हम लिख सकते हैं दाल बनाना और रोटी पकाना। हम इसको हम लिखेंगे बेटा रोटी पकाना, रोटी बनाना और दाल पकाना, ठीक है।
या आपको जैसे भी ठीक लगे बेटा, दोनों ही ठीक लग रहे हैं। दाल बनाना भी हो सकता है और दाल पकाना भी हो सकता है। तो इनमें से आप जो भी आपको अच्छा लगे आप इनमें से कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए बेटा, वाक्यों की क्रियाएं सकर्मक हैं या अकर्मक। मानसी को फल दो, तो ये कौन सी क्रिया है बेटा? फल दो, ये कौन सी है? सकर्मक। हम यहाँ लिखेंगे सकर्मक क्रिया। ठीक है, इसके बाद है बेटा भालू नाचता है, तो ये क्या है? अकर्मक। क्या है ये? अकर्मक, अकर्मक क्रिया। ठीक है, आगे देखिए नेहा दूध पी रही है, तो ये क्या है बेटा? पी रही है, ये क्या है? यहाँ पर जो है सकर्मक। कौन सी है बेटा? सकर्मक क्रिया। तो यहाँ पर होती है बेटा आपकी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू बेटा, थैंक्स।